इस वक्त Patna के Maurya Lok में हम मौजूद हैं। Patna का Maurya Lok जहां पर शाम होते ही गुलजार सजने लगता है, बाजार सजने लगता है और यहाँ की जो स्थितियाँ होती हैं वो कई मेट्रो सिटीज़ की तरह नज़र आती हैं। लेकिन अब Patna का Maurya Lok अगले 9 महीने के बाद आपको बिल्कुल बदला बदला सा नज़र आएगा। जी हाँ, 15 करोड़ की लागत से यहाँ पर Patna का Maurya Lok का जीर्णोद्धार होने वाला है और यहाँ पर Multiplex बनेंगे, योग करने के लिए वेलनेस सेंटर भी बनेंगे, तमाम तरीके की सुविधाएं यहाँ पर अगले 9 महीने के बाद आपको देखने के लिए मिलेगा। अभी फ़िलहाल Patna के Maurya Lok की बातचीत करें तो स्मार्ट पार्किंग की सुविधा आपको देखने के लिए मिलेगी, लेकिन स्मार्ट सिटी के तहत Patna के Maurya Lok को चमकाने का काम जल्द ही शुरू होने वाला है और कई इंजीनियरिंग की जो टीम है, इंजीनियर की जो टीम है वो यहाँ पर पहुँचेगी। और जो बिल्डिंग आप देख रहे हैं, जो बिल्डिंग पुराने हो चुके हैं, उन बिल्डिंगों, बिल्डिंगों का जीर्णोद्धार किया जाएगा। स्मार्ट सिटी Patna के तहत Patna का Maurya Lok बदलने वाला है। यहाँ की स्थितियाँ बदल जाएंगी। 9 महीने के अंदर में आपको यहाँ पर सब कुछ बदला बदला सा नज़र आएगा। आपको Multiplex नज़र आएंगे, तमाम जो चीज़ें होती हैं, आ, मनोरंजन के साधन वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। जो बिल्डिंग है जो टूट गए हैं, कई ऐसे भाग हैं Patna के Maurya Lok के जिनका भाग टूट चुका है या फिर उनके पेंटिंग झड़ गए हैं, उन पेंटिंग्स को एक बार फिर से कराया जाएगा। बिल्डिंग का स्ट्रक्चर जो है बिल्कुल बदल जाएगा। यानी कि Patna का Maurya Lok स्मार्ट सिटी Patna के तहत स्मार्ट होने जा रहा है। और ये तस्वीरें आप देख लीजिए, क्योंकि 9 महीने के बाद इन तस्वीरों को आप याद करेंगे, पुरानी तस्वीरें हो जाएंगी, क्योंकि Maurya Lok का बदलने वाला है। यहाँ पर Multiplex खुलने वाले हैं, साथ ही साथ वेलनेस सेंटर खुलेंगे और तमाम जो सुविधाएं होती हैं स्मार्ट सिटी के तहत वो आपको देखने के लिए मिलेगा। आपको बताएं कि मनोरंजन इसमें आप कर सकते हैं, सिनेमा देख सकते हैं। 75 से 100 सीट की क्षमता वाले सीने कॉम्प्लेक्स सिनेमा हॉल यहाँ पर बनने वाला है। बच्चों से लेकर हर उम्र के लोगों के लिए यहाँ पर सिनेमा हॉल खुलेगा और जो बिल्डिंग पुराने हो चुके हैं या फिर जो ध्वस्त हो रहे हैं उनका जीर्णोद्धार कराया जाएगा और सुविधाएं जो हैं वो बढ़ा दी जाएंगी। आपको बता दें कि Maurya Lok complex जो है वो लोग यहाँ पर तमाम, अ, जो स्ट्रीट फूड होते हैं या फिर शॉपिंग की जो चीज़ें होती हैं वो यहाँ पर करने के लिए आते हैं। लेकिन कुछ ही समय के बाद, 9 महीने के बाद यहाँ की स्थितियाँ बदलेंगी। आपको यहाँ पर चमचमाती दुकानें, चमचमाते, अ, अ, स्मार्ट वेलनेस सेंटर, चमचमाते सिनेमा हॉल, साथ ही साथ मनोरंजन के लिए तमाम सुविधाएं होंगी। राज्य सरकार के तरफ से वो किया जाएगा और इसके लागत जो है कुल 15 करोड़ का आने वाला है। पहले Maurya Lok में काफ़ी ज़्यादा भीड़ भाड़ होती थी, उन भीड़ भाड़ को हटाया गया, स्मार्ट पार्किंग की सुविधा दी गई और अब आप देख लीजिए इस बिल्डिंग का जीर्णोद्धार कराया जाएगा।
Patna के Maurya Lok में अक्सर शिकायत रहती है कि यहाँ का जो आ, जो टॉयलेट बनाया गया है या फिर जो दुकान है वो ध्वस्त होते हुए नज़र आते हैं, तो उनका भी जीर्णोद्धार कराया जाएगा। 9 महीने के बाद यहाँ की तस्वीरें आपको कुछ और नज़र आएंगी। यहाँ पर बिल्कुल बदला बदला सा नज़ारा होने वाला है। Multiplex बन जाएंगे, वेलनेस सेंटर बन जाएंगे और यानी कि स्मार्ट सिटी के तहत डेवलपमेंट Patna के Maurya Lok complex का किया जा रहा है। देखते हैं 9 महीने बाद तस्वीरें कैसी रहेंगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देखते रहिए हमारे चैनल The Bihar Top। धन्यवाद।